Sacrifices and rituals during the Vedic age Rajasuya sacrifices में इसका मेन ऑब्जेक्टिव होता था कि सुप्रीम पावर को स्टैब्लिश करना, और ये ड्यूरिंग किंग्स के इनॉग्रल में होता था। इसमें जो किंग है, मेन जो किंग है वो कॉन्कर करता था आसपास के एरियाज के अदर किंगडम्स को और साथ ही साथ उनसे कलेक्ट करता था ट्रिब्यूट। और ये जितने भी कॉन्कर्ड किंग्स जो हैं इनको वैनक्विश जो हरा चुके हैं इन सबको इनवाइट किया जाता था राजसूय सेक्रीफाइसेस में, और वहाँ पे जिस किंग ने इनको सब हराया है वो परफॉर्म करता था यजना, और उनको ये कंसिडर करते थे emperors kings of the kings. Vajpayee sacrifice, यहाँ पे एक चैरियट रेस होती थी और यहाँ पे जो चैरियट है बेसिकली हमेशा इंश्योर किया जाता था कि जो किंग है वही जीते। अश्वमेधा सेक्रीफाइसेस, यहाँ पे unquestioned control over the area, जहाँ पे भी जो रॉयल हॉर्स है वो घूम के आ जाता था, उसको कोई रोकता नहीं था, अनइंटरप्टेड उस एरिया में किंग का कंप्लीट कंट्रोल एक्सेप्ट कर लिया जाता था।